देखे यह एक कलर की डिजाइन है जाली वाली यह ऐसी तिर्ची तिर्ची पड़ती है इस डिजाइन में आपको ध्यान रखना है कि जो तीन से डिवाइड हो जाएं उतने फंदे डालें और प्लस दो फंदे एक लास्ट का एक सुरू का जो बिना बुने हुए उतारना है और इसके लिए बस आप धिला हाँ चला है और यह दो सलाईयों की डिजाइन है देखे पहली और उल्टी सलाई दो पूरी उल्टी बनी जाएगी नॉर्मल जैसे उल्टी बुनती है इसमें पैटरन के लिए मैंने 24 प्लस दो मतलब 26 फंदे मैंने डाले है और यह देखे पहला बिना बुने उतार लिया तीन फंदा नॉर्मल जैसे बूनते है उसे उतार लिया और तीसरा फंदा पहला वाला जो फंदा उनको इन दोनों से से क्रास कराके वैसे नीची गिरा देना यह ऐसा राइन सी बन जाएगी फिर आपने उन को आगे करना है तो यह पंदा थे हैं एक दो और ये तीन अब जो फंद हमने बढ़ाया था उसको नहीं जो पहला वाला फंद था उस फंदे को इन दोनों फंदों के उपर से क्रास करा के गिरा देना आपको बस यह धियान रखना है जैसे इस बार यहां चाली बन रही है तो इसकी एगली सलाई में यहां च प्रकेशी तीरची बनती अब फिर आपने उना आगे किया एक दो और यह तीन tenderma पहला वाला फंद इसकी ऊपर से उनागे एक फै chief हिद तीन और यह जो पहला सथना यह जो बढ़ा वाला यह जाता है क्योंकि हम यह तीन का एक करेंगे तो यह दो हो जाते हैं तो इसको बढाने के लिए फिर तीन हो गए तो जो बढ़ा वाला फंदा है उसको नहीं क्रॉस करा के गिराएंगे जो पहला बुना हुआ फंदा था उसको क्रॉस कराएंगे और शुरू में तो आप फंदे अपने काउंट कर लेजे कई बार मेरे से तो क्या होते को सुधार सकते हैं एक बार डिजाइन बिगड़ जाती है तो फिर पूरी बिगड़ती ही रहती है एक दो तीन यह पहला वाला से इसके उपर से क्रॉस कराके गिरा देंगे फिर उन आगे एक दो तीन पहला वाला इसके उपर से इसे क्रॉस करा देंगे एक दो और यह तीन अब यह देखिए आपने पने फंदे काउंट कर लेने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदा सोल्रा सत्रा ठारा ठारा 19, 20, 21, 22, 23, 24 और यह 25 पंदे है तो आपने यहां पर फंदा बढ़ा लेना है यह ऐसे इस तरह और उल्टी सलाई आपको पूरी नौर्मल उल्टी बिनने है बस पहली सलाई इसमें तो सलाईयों की मतलब चार सलाईयों की डिजाइन है उल्टी को तो काउंट करें नहीं क्यो आपने एक फंदे बढ़ा है तो आपने जितने डाले थे 26 पूरे हो गए अब आप उल्टी सलाई पूरी यह जैसे बिनते हैं वैसे बुनेंगे पहला फंदा बस बिना बुने उतार लेंगे पहला बिना बुने इसलिए उतारा जाता है कि यह चीज इक्वल आया तो यह सला अब तीसरी सलाई बनाने के लिए पहला फंदा तो जैसे बिना बुने उतार लेते हैं ऐसे उतार लिया और टाइट कर लिया एक फंदा बिना उन आगे किया और फिर एक दो तीन और पहला फंदा यह देखे अब आपकी यहां जाली बनी थी तब इस सलाई में यहां जाली नहीं बनेगी अब यहां जाली नहीं बनी है यहां में जाली बनाने है उन आगे किया, एक, दो, तो ये, तीन, पहला फंदा, जैसे पहला बुना था, ऐसे ही, पहला फंदा क्रॉस करा दिया, फिर उन आगे, देखिए, यहाँ पर जाली नहीं बनी है, तो यहाँ जाली बनेगी, यह फंदा बढ़ा, जो उन आगे करते हैं, इससे यहाँ पर जाली तीन यह एस तीन इस पर पहले पर से प्रोस्पाइब यह एसे एक दो तीन और यह एस एक दो तीन और यह एसे अब यहां पर लास्ट में तीन फंदे बचेंगे तो यहां फंदे बढ़ाएंगे तो हमारे फंदे बढ़ जाएंगे इसलिए यहां पर फंदे नहीं बढ़ाने इसे ऐसे ही एक दो यह तीन काउंट करेंगे तो हमारे कुल 26 फंदे ही होंगे उल्टी तरब उल्टी तरब की पूरी उल्टी बनाएंगे और यह देखे जाली जाली सी दिखती है और पतला उन होता है तो यह और भी सुन्दर लगती है लाइट कलर में और यह जो मैंने तीन-तीन की डिपियां बनाई है इस जगह पे यह जो गैब तीन-तीन के यह बनाए है आप चाहें तो इसको चार का टो का भी कर सकते हैं तो यह बड़े-बड़े जाली आएंगे और आप इसे ट्राय करें बहुत ही सिंपल है और मुझे जाली वाले डिजाइण현 vy कुछ जादी अच्छी लगती है और मैं हमेशा इसी को ट्राय करती हूं और यह आप ही ट्राइग करिए यह पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सबस्कारब करें और जो सजेशन हो उससे दीजीए जिससे आप और इंप्रूव्मेंट किया जा सकें धैंक यू